जी हाँ नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे रेलवे नई भर्ती 2024 के बारे में। यहाँ पे जो वैकेंसी है टीटी यानी कि ticket collector वाली वैकेंसी के बारे में बात करूंगा। साथ ही साथ गुड्स गार्ड और बुकिंग क्लर्क वाली वैकेंसी भी इसमें ऐड की गई है। ध्यान रखना ये जो सारी वैकेंसीज है, ग्रेजुएशन अगर आपने कर रखी है आप आवेदन कर सकते हो। अप्रैल मई 2024 की ये वैकेंसी रहेगी। साथ ही साथ यहाँ पे ये जो वैकेंसी है इसकी पूरी डिटेल डिस्कशन करेंगे, शुरू से लेकर एंड तक इस वीडियो के साथ में बने रहिए। दोस्तों अभी बात करेंगे RRB TT railway ticket collector booking clerk और गुड्स गार्ड की जो भर्ती है उसके बारे में। यहाँ पे जो वैकेंसी है 10,800 पदों पे यहाँ पे इसमें जो वैकेंसी में पद दे रखे हैं टीटी और टीसी के टिकट परीक्षक यानी कि ticket collector वाले पद है 4500 के करीब, वहीं गुड्स गार्ड के है 3500 के करीब और बुकिंग क्लर्क के है 4800 के करीब। टोटल मिला के ये वैकेंसी एक तरीके से 13,000 के आसपास हो जाती है। यहाँ पे सॉरी 13,000 नहीं, यहाँ पे 10,800 के करीब ये वैकेंसी रहेगी। और साथ ही साथ ये वैकेंसी ऑल ओवर इंडिया महिला और पुरुष अभ्यर्थी दोनों के लिए रहेगी। शैक्षणिक योग्यता की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे टीटी गुड्स गार्ड के लिए यहाँ पे जो भी मतलब विश्वविद्यालय मान्यता प्राप्त वहाँ से ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए, टेंथ ट्वेल्थ आपकी होनी चाहिए। और यहाँ पे स्नातक ये जो लिखा हुआ है वो एक तरीके से ये मान के चलिए आपका अगर ग्रेजुएशन आपने कर रखा है तो आप सभी पोस्ट के लिए एलिजिबल हो, तीनों ही पोस्ट के लिए। वहीं बुकिंग क्लर्क के लिए आपको यहाँ पे खाली और खाली बारहवीं क्लास पास होना अनिवार्य है। तो बारहवीं क्लास अगर आपने कर रखी है तो आप बुकिंग क्लर्क के लिए आवेदन कर सकते हो। 18 से 40 साल यहाँ पे इसकी एज रखी गई है। अभी वर्तमान में जो सैलरी मिल रही है गुड्स गार्ड को वो आप देख सकते हो, और tte को यानी कि tte की जो वैकेंसी है उसके लिए सैलरी यहाँ पे छत्तीस हज़ार प्रति माह जो भी पे ग्रेड है उनको मिला के जो भी वेतन भत्ते या फिर अगर मैं बात करूँ जो भी अदर मतलब आपको भत्ते मिलते हैं उनको मिला के ये छत्तीस हज़ार के करीब पहुंच जाती है tte की। वहीं गुड्स गार्ड की बयालीस हज़ार और बुकिंग क्लर्क की बत्तीस हज़ार चार सौ के करीब सैलरी आपको मिलेगी। तो ये आप ध्यान रखना। अगर आप अभी ज्वाइन करते हो, एक तरीके से अप्लाई करते हो और उसके बाद में छः सात महीने आपको ये मान के चलिए लगेंगे ही लगेंगे ज्वाइनिंग के, तो आप अगर जो 2024 के एंड तक भी लग जाते हो तो आपकी ये सैलरी रहेगी। और अगर 2025 की मैं बात करूँ, अगर 25 में ज्वाइनिंग होती है जनवरी फरवरी में, तो आपकी आराम से सैलरी यहाँ पे एक दो हज़ार इंक्रीमेंट आप मान के चलिए। तो ये यहाँ पे ध्यान रखना आप। इसके अलावा यहाँ पे मई 2024 में प्रस्तावित है ये एग्जामिनेशन कब लिया जाएगा ये अभी कोई मतलब टेंटेटिव डेट्स इसकी आई नहीं है, लेकिन मई में ये वैकेंसी निकलने वाली है। साथ ही साथ ये वैकेंसी दस हज़ार से ज़्यादा पदों पे बढ़ा भी जा बढ़ाया भी जा सकता है इसके पद। जैसे कि आप सभी को पता है अभी एनटीपीसी ग्रुप डी के मतलब रिगार्डिंग नोटिस आया था, उसमें यहाँ पे एक दो लाख के करीब वैकेंसीज थी, तो यहाँ पे हो सकता है इसको भी तीस चालीस हज़ार के आसपास कर दिया जाए। तो वेल दोस्तों, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे दूंगा, वहाँ पे भी जाके चेक कर सकते हो इसके बारे में। धन्यवाद।